हेलो एप्रिवन मुझे उमीद है आप सभी अच्छे होंगे तो आज हम पढ़ने वाले है लेक्च नमबर एट वर्क इनरजी और पावर इस पूरे सेशन में हम डिस्कस करेंगे को लीजिन ठीक है जब हम को लीजिन की बात करते हैं हमारे दिमाग में एक चीज आ जाती है झैसे दो इनसान हैं या दो वैक्ती हैं वेक्ती हैं दोनों में क्या हो रहा है किसी चीजों को लेकि किसी चीज की वज़े से मतभेथ शिडही हxico होई जो एक दूसरे के एप कर रहे हैं गлар…… जब जैसे ही कोई बात चड़ती दोनों में क्या होते हैं यॉशं का यॉर्वार क कि जब दो ऑबचेक्ट, दो कोई चीज है, दो कोई वस्तू, दो कोई ऑबचेक्ट जब एक दूसरे से टकराते हैं, तो क्या क्या पॉसिबिलिटीज क्रियेट होती हैं, क्या कैनेटिक एनरजी में कौन से चेंजेस आते हैं, मुमिंटम में क्या चेंजेस आते हैं, तो इसे पूरे ब्रीफ में पढ़ेंगे, ठीक है, so let's start our session, और session को शुरू करने से, I would like to request each and everyone की session को like, share and subscribe, ज़रूर कर देना, क्योंकि हम ऐसे ही session लाते रहेंगे, आपकी concepts clear करते रहेंगे, आपके कुछ questions solve कराएंगे, और हाँ, इस concept पे, collisions पे, बहुत सारे questions exam में आते हैं, जो कि बहुत-बहुत ज़्यादा important questions होते हैं, important concept obviously ये हैं, तभी सारे questions आते रहते हैं, चलो फिर शुरू करते हैं अपने session, और शुरू करते हैं collision का concept, okay, so, अब देखो, जब हम collision की बात करते हैं, आप लोग देख सकते हो, जब हम collision की बात करते हैं, so, what is collision, सबसे पहले, what is collision, ये चीज हमारे दिमाग में आ जाती है, कि भाई, collision होता क्या है, ठीक है, collision का exactly मतलब क्या होता है, अब मैं अगर definition यहाँ पर दू कि definition है क्या, ठीक है, so, definition है basically, that collision means two objects coming into contact with each other for a very short period of time, very short period of time, इसका सबसे बहतरीन एग्जांपल हम ले सकते हैं, जैसे कारम बूट, okay, जैसे हम कारम केलते हैं, कारम केलते हैं, तो कारम केलते हैं, जब बैसिकली जो कोईन होता है, जब हम इसको क्या करते हैं, गोटी को जब हम मारते हैं, तो basically scene क्या होता है, बहुत कंट टाइम में, जब एक पर्टिकुलर कोईन दूसरे को क्या करता है, तच करता है, और उसकी वज़ा से दूसरा जाके, गोल हो जाता है, या फिर क्या होता है, भूज करता है, ठीक है, तो यह सबसे best example है, collisions को समझने का यहाँ पे, ठीक है, तो collision का मतलब, अब से यहाँ पे clear कर लो, collision मतलब टकराओ, और वो किस तरह का टकराओ, जैसे two object, two object, coming into contact, with each other work, for very short time, बहुत कम time के लिए, एक दूसरे से contact में आते हैं, उसके बाद जो भी होता है, वो possibilities के अंदर आता है, तो collisions क्या हो गई, collisions means two object, coming into contact with each other, for very short period of time, तो I hope सभी को समझ गया होगा, तो example हमने ले लिया, इस तरीके से बहुत सारे examples है, जो आप day to day life में, experience करते हो, जिसमें collisions होता है, तो सबसे best example हमने दे दिया, that is carom का, जब हम carom कहलते हैं, I hope सभी को carom खिलना, या फिर नहीं भी पसंद होगा, तो कम सकम देखा तो होगा, सबसे fun game क्या होता है, carom ही होता है, जैसे हम सारी families मिलते हैं, हम शुरू कर देते हैं, carom खिलना, ठीक है, तो उस basically carom खिलते टाइम, अब देखो, जब हम खेल रहे हैं, तो physics की एक सबसे अच्छी बात है, कि चलो, biology, chemistry तो जो हो रहा है, हो रहा है, ठीक है, लेकिन physics की एक अच्छी बात है, जो हम day to day life में करते हैं, उसके अंदर हम अपने इनों physics को अपलाई कर सकते हैं, ठीक है, जैसे हम कमरां खेल रहा है, अगर अगर डीप में जाके देखो, तो carom खेलते टाइम, basically, जैसे मैंने एक्जेम्पल दिया, कि कोईन को, एक कोईन दुसरे को टच्छ कर रहा है, very short period of time, I hope आज के बाद किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी, कि कोलीजन होता क्या है, ठीक है, now, coming forward, चलो, move करते हैं, और पढ़ते हैं, कि exactly होता क्या है, अब देखो, जिब दो अबचेक्ट एक दूसरे से कोंटाक्ट में आते हैं, तो according to the momentum, तो उनका momentum क्या होता है, before collision and after collision क्या होता है, same होता है, यह कहा गया है, conservation of momentum in collision, मतलब क्या होता है, the momentum of, that is M1 V1, plus M2 V2, equals to, one second, equals to, equals to, that is, अब अगर इसको मैं माल लू, I'm really sorry, अगर मैं इसको माल लू, कि अगर मेरा U1 क्या है, U1 क्या है, मेरा initial velocity है, and V1 क्या है, मेरा final velocity है, for first mass के लिए, ठीक है, for first object के लिए, और second के बात कर लो, कि U2 क्या है, initial velocity है, and final क्या है, V2 है, तो इसको final momentum हमारा क्या हो जाएगा, that is, M1, U1, plus, M2, U2, equals to, M1, V1, plus, M2, V2, ये बात हो गई, तो हमेशा, जब collision की बात आती है, तो collision में, conservation of momentum, before collision, and after collision, हमेशा, same होता है, ठीक है, ये बात हमेशा याद रखना, कि momentum, momentum, in collision, collision, is always, always, same, before, before, and after, after the collision, right? after the collision, okay? बट रही बात, kinetic energy की, okay? जब हम बात करते हैं, kinetic energy की, जब, अब, क्या हुआ जब दो आपचेक्ट, जैसे का हो गया, ये बॉल, okay? दूसरा बॉल, एक दूसरे से टकराएं, ठीक है? अब तकराने के बाद, ये तो मेरा, पहले एक दूसरे से, एक क्या है, रेस्ट पे है, दूसरा आ रहा है, जूसरा भागते बागते आया, ठकराया, ठीक है? एक सिंबल सा एक्जाम्पल लेते हैं, कि एक ब्यक्ती है, आप ही खड़े हो, और दूसरा एक इंसान, बहुत तीजी से आ रहा है, आप से टकरा आ रहा है, और बहुत शौट पीरेट टाइम के लिए टकरा रहा है, उसकी वज़ए से आपको थोड़ी दूर जाकर गिर जाते हो, ठीक है? तो इस तरीके से क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, तो सेम यहां पे, इस बारे में बढ़ते हैं, क्योंकि क्यानेटिक एनरजी कम जादा होती रहती है, ठीक है? तो इसके बेस्ट, बैसेकली क्या है, इस बारे में हम बढ़ते हैं, तो इसके बेस्ट, बेस्ट उन कंसर्वेशन ओक मोमिन्टम, और कानेटिक एनरजी, हमने क्या किया, डिवाइड किया, थ्री काटेगरी में कोलिशन को, दे वेरी फॉर्स काटेगरी इस, दाट इस, परफेक्टली इनलास्टिक, दूसरा, एलास्टिक, अब इस तरीके से भी ले सकते हो, जरूरी नहीं है कि यही और फॉलो करो, पहले आप ले सकते हो, कि इलास्टिक, ठीक है, और दूसरा ले सकते हो, इनलास्टिक, इनलास्टिक, और तीसरा ले सकते हो, परफेक्टली इलास्टिक, और completely elastic, okay, so perfectly, perfectly elastic, और completely elastic, तो अब से ये पता, अब से हमेशा ये जान जाना कि तीन टाइप के collisions होते हैं, that is the very first, it is perfectly elastic and the second one is elastic and the inelastic, अब अब अपने तरीके से कर लेना, ठीक है, अब इसको चलो हम detail में पढ़ते हैं, डाइग्राम से तो आपने देख लिया होगा कि कुछ-कुछ हम इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं, कुछ masses लेंगे, दो object लेंगे, जिनकी masses अलग अलग होंगी, ठीक है, अब उस हिसाब से हम देखेंगे कि perfectly inelastic क्या होता है, इलास्टिक क्या होता है और inelastic क्या होता है, चलो फिर पढ़ते हैं one by one, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे जब हम बात करते हैं, इलास्टिक क्या है, ठीक है, इन इलास्टिक क्या होता क्या है basically, अब जब बिफोर क्लिशन, आफ्टर क्लिशन, दो ही object होंगे, जो एक दुसरे से टक्राएंगे, ठीक है, अब मान लो कि इसका mass क्या है, M1, ठीक है, और दुसरे का mass क्या है, M2, और इनकी initial velocity है, U1, अब दुसरे की initial velocity है, U2, ठीक है, अब यह क्या है, एक क्या है, रेस्ट पे है, एक रेस्ट पे है, दुसरा मूब करके आ रहा है, एक दुसरे से टक्रा रहे हैं, ठीक है, एक आया, दुसरे को टक्राएंगे, तो इससे टकराया, ठीक है, first M1 आके M2 से टकराया, तो second वाला, या कुसमें से कोई एक ऐसा object होगा, जो same ही kinetic energy से move कर जाएगा आगे, ठीक है, elastic collisions, मतलब क्या होगा, कि जब दो object एक दूसरे से टकराएंगे, ठीक है, तो उसमें से क्या होगा, एक जो object होगा, वो क्या होगा, same ही kinetic energy से, उसी speed से क्या होगा, आगे बढ़ जाएगा, ठीक है, इसे को हम क्या कहते हैं, elastic collisions, इसमें क्या होता है, before collision, total kinetic energy, equals to, after collision, total kinetic energy, क्या होगा, same होगा, ठीक है, I hope सभी को समझा होगा, कि, इस elastic collision में, हमेशा है याद रखना, elastic collision में, kinetic energy remains same, before collision, and after collision, अब इसका example ले लेते हूँ, कि, आप कैसे याद रखोगे, कि elastic collision में, kinetic energy, same कैसे रहेगा, ठीक है, अब जैसे कि, देखो, रबर होता है, जो रबर हम बालो में लगाते हैं, या फिर नॉर्मल वो जो रबर होता है, जिससे हम कुछ सामान बांध कर रखते हैं, I mean, उसको ऐसे रख देते हैं, जो मिठाई के डबो में आती है, ठीक है, अब उस collision, उस, sorry, उस object को, उस rubber को, अगर आप stretch करोगे, stretch करोग the same होता है, तो इसी से ये समझ लो, कि elastic collision में kinetic energy remains same before collision and after collision, kinetic energy, kinetic energy remains same, ठीक है, तो ये रही अपनी elastic collision की बाद, चलो अब आगे वढ़ते हैं, I hope सभी को elastic collision से समझ गया होगे, कि concept क्या है, आगे चलके हम derivations भी पढ़ेंगे, ठीक है, फिलाल के लिए we are learning about the exactly concept होता क्या है, क्योंकि बच्चों को ही क्या होता है, कि elastic, inelastic, और perfectly elastic में ही problem होती है, और आगे चलके derivation करना सुडू करते हैं, तो हम क्या करेंगे, धीरे करेंगे, इस concept को धीरे पढ़ेंगे, पहले हम concept क्लियर कर लेंगे, ठीक है, तब हम derivation पे जंप करेंगे, चलो फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़के, अब हम कहां पर आ रहे हैं, completely inelastic collision, ठीक है, अब completely inelastic collision में क्या होता है, अब जैसे देख लो कि दो object है, एक object M1 है, और दूसरा object M2 है, अब M1, M2 इनका ना मास M1 है, और सेकेंड का मास M2 है, दूसरे के मानलो की initial velocity V1, I है, या simply U1 ले लो, और M2 का क्या है, U2 है, ठीक है, अब क्या होगा, ये बिफोर कोलिशन है, बिफोर कोलिशन एक दूसरे से टकराए नहीं है, अभी तक, ठीक है, जैसे ही वो टकराते हैं, आफ्टर कोलिशन हो के एक ही स्पीड में आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है, एक ही स्पीड में आगे बढ़ जाएंगे, उन में क्या होगा, बेसिकली, देखो, इसलिए यहां पर दिया गया है, कि बिफोर कोलिशन M1, M2 अलग अलग थे, जैसे ही कोलिशन होता है, जो फाइनल वेलासिटी होगी कि दोनों सेल वेलासिटी से एक दूसरे से जुड़े, एक दूसरे से अपार्ट नहीं होगी, ठीक है, ऐसे एक्जामपल ले सकते हो, कि जैसे दो वेक्ती हैं, या फिर आप और आपका फ्रेंड है, बेस् फ्रेंड, ठीक है, आप लोग क्या कर रहे हो कि पहले जब तक आप नहीं मिले थे, तो आप सब क्या थे, अलग-अलग थे, जैसे ही एक दूसरे से आप मिले, उसके बाद से कभी जुदा नहीं हुए, कभी नहीं, हमेशा एक साथ-साथ चले, ठीक है, वही होता है, completely inelastic collision, ठीक है, सेम यहीं पर वही बात हो रही है, कि जब दो अबचेक्ट, before collision एक दूसरे से, जैसे ही collide होते हैं, very short period of time, इतनी गहरी दोस्ती हो जाती है, कि दोनों साथ में आगे बढ़ रहे हैं, दोनों साथ में जुड़े-जुड़े आगे बढ़ रहे हैं, that's what we call completely inelastic collision, एक साथ, अगर एक बार stick हुए, तो stick ही रहेगे, ठीक है, और तो अब दे होते हैं, final speed, VF के speed में चलते हैं, तो I hope सभी को ये समझ में आया होगा, कि completely inelastic collisions में होता क्या है, completely inelastic collisions में क्या होते हैं, कि दोनों object, एक साथ, after the collision, दोनों same speed से आगे बढ़ जाते हैं, motion में चले जाते हैं, ठीक है, तो पहले वाले में क्या था, कि कोई एक object, after the collision, मतलब, elastic collision में क्या होगा, elastic collision में क्या होगा, कि after collision, कोई एक object, कुछ speed से कुछ kinetic energy के साथ आगे बढ़ जाएगा, अब दूसरे वाले, that means, perfectly inelastic collision में क्या होता है, कि पहले तो apart, I mean, before collision, they are separated, once they collide each other for very short period of time, उसके बात क्या होता है, दोनों same speed में, they are stick together, okay, both the objects stick together, and they'll be going in the same speed, okay, same kinetic energy से, okay, अब बात आ गई, दूसरे की, ठीक है, अब inelastic collision क्या होता है, ठीक है, inelastic collision क्या होता है, inelastic collision में, यह नहीं perfectly elastic है, you know, और नहीं perfectly inelastic है, नहीं, you know, elastic collision है, इसमें होता क्या है, कि लेट से, again, we have a one object, जिसका mass, M1 है, दुसरे का mass, M2 है, ठीक है, यह था, before, before collision का, you know, scene क्या है, कि दोनों पहले, साथ में अलग-अलग, ठीक है, ठीक है, साथ में नहीं, अलग-अलग के, जो पहले का था, V1 velocity, initially and V2 velocity, but after, once they collide each other, once they collide each other, after collisions, what will happen, कुछ kinetic energy दोनों पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, एक अलग kinetic energy से चलने लगेगा, okay, and दूसरा अलग kinetic energy से चलनेगा, even though after collision, दोनों एक दूसरे, after collision, the both the object, it will be moving in two different direction, with two different velocity, okay, कुछ kinetic energy, कुछ velocity इसमें आ जाएगी, ठीक है, कुछ velocity इसमें आ जाएगी, ठीक है, so this is called the inelastic collision, ठीक है, I hope सभी को समझ में आया, इसका एक perfect example हम अपने real life में ले सकते हैं, कि कुछ ऐसे होते हैं, कुछ लोग, या फिर कुछ हमारे life में कुछ लोग ऐसे आते हैं, जो मिलते तो हैं, बिट कुछ दिनों तक दोस रहते हैं, short period time के लिए दोस रहते हैं, कुछ अलग इनों, कुछ एनरजी लेके, I mean कुछ आपसे सीखके, आप कुछ उनसे सीखते हो, इस तरीके से हम अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाते हैं, तो इस वही क्या होता है, In Elastic Collision, So I hope सभी को इस बारे में, I mean In Elastic Collision का आइडिया लग गया होगा, तो चलो फिर अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़के, पहले एक बार हम समराइज कर लेते हैं, कि हमने शुरू कहां से किया था, तो हमने शुरू किया था, तो हमने शुरू किया था, कि Collision होता क्या है, Collision मतलब, अगर हम Simple Bhasha ले-ले, Simple Language ले-ले, general Language ले-ले, तो मतलब टकराओ, अब जब हम science की बात करते हैं, physics की बात करते हैं, तो Collision का मतलब क्या आ जाता है, Collision मतलब, दो आपचेक्ट, दो आपचेक्ट, जो आपस में आके, called collision right the collision means object coming into contact with each other for very short period of time the perfect example we have taken here that is the carom while playing the carom you know the coins get you know comes in contact with a very short period of time then after one of the you know the both they go separate right so this was our collision now let's move on so we have studied that what is in collision what is momentum and energy conservation concept okay so when two objects collide from one to the other then the conservation of momentum what is always conserved hota hai momentum is conserved but rahi baat kinetik energy ki so kinetik hamesha conserved nahi hota hai it gets change each and every time there is a possibilities ki wo kya hote hai change hote hai to any concept ko dhyan mein reakti huye collisions it's been divided into three part three basically type so wo type humare paas hai that is perfectly inelastic elastic elastic and inelastic okay order you have to do your own way you know that it is elastic and the other is inelastic then last one perfectly elastic and inelastic okay so now we will study it in detail I mean we have studied it in detail we have to summarize it we have studied it in the elastic and two objects one is mass m1 and the other is mass m2 and the first has u1 velocity initially when it is rest and the other has u2 velocity when it is rest pe hai initial velocity toh jab ek dúsre se takrata hai before kya hota hai total kinetik energy and jab ek dúsre se collision after the collision the total kinetik energy remains constant okay that's what we called elastic collisions hamesha yad rakhna ki elastic collision me total energy the kinetic energy remains constant and momentum toh constant I mean it is you know conservation momentum toh hai hi right let's move on and move on and then we have taken the second type that is completely inelastic collision now it's about completely inelastic collision which I have given an example that if we get two friends we get two friends and then we go through the whole life through the whole life through the other okay so here we are talking about the same thing here so now there is some object m1 and m2 okay initial velocity which was u1 and u2 this is the before collision as we collide after collision those two objects they get stick together both together that means it becomes m1 and m2 or unki velocity f final ho jati hai completely inelastic completely inelastic thik hai ek baar stick ho gae hai toh dúsri same position pe apart ka bhi nahi hoongi so this is completely inelastic collisions ab aagye bađhenge hum phir humne last meh padha ki inelastic collision kya hota hai inelastic collision meh hoota hai ki doh object two object two object they are apart from each other this you know and they have the mass one and mass two m1 m2 have the velocity v1 and v2 ya fir u1 and u2 lelo thik hai after the collision they gets you know they get separate and they start moving with few velocity so basically here after collision both the objects start moving with some velocity okay so that's what we call the inelastic collision okay so let's get start I mean let's jump to the next I mean this related topic hai that is ab jab baat aati hai one dimensional inelastic collision ki hoota hai now what we call one dimensional collision what is happening some collision everybody knows all colision there is no solution to one thing to everyone in the collision will become bothering to anyone but I mean what of one thing about one-dimensional collision and what is happening about thick too so what is the loop un nhân level alt but what is happening to the same type of which uno tell me this pu awaited so let's start to see one dimension line, line of contact, okay, line of contact, okay, the collision which is happening one line linearly, एक particular line में हो रही है, ठीक है, that's what we call the one dimensional collisions, okay, so before collision, they are separated each other, ये समझ के रहो, one dimensional मतलब, the collision which is happening, which is going on, on the line, okay, on the line, ठीक है, अब यहां पर, the object, two object which is separated, उनका mass M1 है, M2 है, after the collision, they stick together, और दोनों M1, M2 के साथ आगे बढ़ रहे हैं, तो किसका example है, perfectly inelastic collision, which is happening in a one dimension collisions, राइट, तो चले आगे बढ़ते हैं, इस पर अब हम अब होता क्या है, अब इसका derivation करते हैं, आज, आज के session में, we'll be doing, कि one dimensional completely inelastic का collision, ठीक है, तो अब देखो, यहां पर होता क्या है, कि अब one dimensional, one dimensional, completely inelastic collision की बात क्या हो रही है, अब object आपने देख लिया, कि कोई एक object है M1, और दूसरा object है M2, दोनों before collision है भाई यह, ओके, and after collision, क्या हो रहा है, they stick together, they stick together and they start moving, तो इस पर अब क्या करेंगे, जैसे कोई एक object है M1, ठीक है, then it is having a M1 mass and having a, that is, okay, ठीक है and having a initial velocity U1, दूसरा object है, that is M2, okay, it is having, it is at a rest position, ठीक है, M2, this is M2, और इसका क्या है, zero velocity है, no velocity, at a rest position, okay, when they will collide each other, okay, so what will happen, यहां पर object क्या हो जाएगा, M1, M2, M1 प्लस M2, इनकी velocity क्या हो जाएगी, that is, यहां पर यहां पर ले लो कि यह V1 की velocity है, ठीक है, तो यहां पर जाके, velocity V1 हमने माल ली, ठीक है, according to the momentum conservation हमेरे, हमेरे पास क्या होता है, that is, according to, according, according to conservation of momentum, conservation of momentum, ठीक है, तो यह क्या होगा, ठीक है, तो यह क्या होगा, that is, M1 V1 plus M2 0 equals to, this is M1 plus M2 and इसकी velocity V dash हो जा रही है, this is the according to the momentum, conservation of momentum, right everyone, okay, अब यह होगाई, तो अब यह तो होगाई अपनी 0, ठीक है, तो बचा है क्या, M1 V1 equals to M2, M2, sorry, M1 plus M2 and V dash, so V dash की आगे क्या वैलू अपने पास, that is, V dash क्या वैलू क्या आगे, that is, M1 plus M2 divided by M1 plus M1 into V1, यह वैलू हमारे पास आगे, right, अब हम क्या करेंगे, ठीक है, अब तो होगाई यह conservation momentum की बास, okay, but what about kinetic energy, ठीक है, kinetic energy हमें पता है कि inelastic, I mean the perfectly inelastic में change होती रहती है, हमेशा same नहीं होती है, मतलब, अब जब क्या होगा, कि दोनों stick together हो जाएंगे, तो कुछ kinetic energy का loss हो रहा है, तो हम, instant of, you know, same kind, हम find क्या करेंगे, loss in kinetic energy, ठीक है, so loss in kinetic energy हम यहाँ पर find करेंगे, loss in kinetic energy, okay, so that means, अपनी kinetic energy क्या हो जाएगी, that is, kinetic energy final minus kinetic energy initial, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, kinetic energy equals to kinetic energy final minus kinetic energy initial, अब kinetic energy final और kinetic energy initial की बात हो रही है, तो अब finally initial ही क्या हो रहा है, that is, half M1, final क्या हो रहा है, जब यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, तो मतलब, अब हमें kinetic energy final की जगा पर हम क्या लेख सकते हैं, half, half M1 plus M2, ठीक है, and V dash square, right, V dash square equals to, अब यह क्या हो रहा है, kinetic energy initial क्या हो जा रही है, half M1 and V1 का square, right, क्योंकि दूसरा वाला तो 0 हो जा रहा है, V2 वाला, M2 वाला तो 0 हो जा रहा है, ठीक है, अब V dash की value हम लोग यह लिख सकते हैं, right, so अपना V dash क्या हो जाएगा, यहाँ पैसे कर लो, half M1 plus M2, in bracket, V dash की value अपने पास क्या आ जाएगी, that is, M1 plus M2, okay, I'm sorry, इसका value क्या होगा, that is, यहाँ पे, यह value अपना V dash equals to M1, V1 divided by M1 plus M2, इसके लिए सभी, sorry, यह होगा, ठीक है, क्योंकि यह वाला यहाँ पे जाएगा, तो this should be in numerator, not in, sorry, in denominator, ठीक है, तो यह मेरा हो गया, M1 and M2, अब V dash की value हम फाइड कर लेंगे, तो V dash की value हमें पुट करनी है, तो V dash की value, we'll be putting here, ठीक है, we'll be putting here, that is, V dash की value अपनी क्या है, M1, V1 divided by M1 plus M2 bracket close equals to half M1, V1 का whole square, अब यहां से यह square में है, तो यह square में हो जाएगा, यह square में हो जाएगा, और this is also the whole square, right, so इससे one power is get cancelled, right, तो हमारे पास बचेगा क्या, that is, हमारे पास बचने वाला है, यहां पे की half, half M1 whole square V1 whole square divided by M1 plus M2, right, one power बचा था, equals to half M1 V1 whole square, अब रही बात हमारे पास इतनी चीज़े आ गई, तो अब हम करेंगे क्या, अगर क्या करो, यहां से, अब इसको मैं क्या करती हूँ, इस side ले लेती हूँ, तो यह minus में आ जाएगा, प्लस में है, यह जो part है, अगर मैं इस side ले लेती हूँ, तो क्या होगा, minus में आ जाएगा, तो यहां से, अगर, no space कहां लिखे, कहां लिखे, कहां लिखे, यहां पर लिखते हैं, ठीक है, तो अब यहां पर लिखते हैं, ठीक है, अब यहां पर लिखते हैं, अब देनों मैं इसको इस side लेकर आ जाती हूँ, तो this is in plus, तो यहां पर आएगा तो minus हो जाएगा, तो अब क्या हो जाएगा, हाँ एक काम करते हैं, इसको हम, okay, half, that is m1, m1 square v1 square divided by m1 plus m2 minus half, minus half, that is m1, m1 v1 का whole square, right, इसे क्या काम करते हूँ, मैं मिटा देती हूँ, ठीक है, completely इसको erase कर देते हैं, ठीक है, तो अपना equation कहां से आया था, यहाँ पर, that is, the half, half m1 whole square v1 whole square divided by m1 plus m2, right, यह हुआ था, minus of half m1 whole square v1 whole square, यह अपना आया सा equation, right, अब यहाँ से आप कुछ चीज़े कॉमन ले सकते हो, अगर half m1 square v1 square common ले लेते हो, तो आप अपने यहाँ पर क्या करो, half m1 whole square v1 whole square, अब हमारे पास बचेगा क्या, हमारे पास क्या हो जाएगा, अगर m1, m2 यहाँ पर हमारे साथ, अगर यह आ जाए, तो हम simply हमारे अगर m1 का, m1 हम लोग side में ले लेते हैं, तो हमारे पास अंदर बचेगा क्या, that is m1 divided by, divided by, स्रिप m ले लो, not square, स्रिप m, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास, I'm sorry, यह अपना हो जाएगा, यह अपना है, that is, you know, m, half mb square, not m square, mb square, ठीक है, तो यह अपने पास क्या हो जाएगा, अगर m square as it is है, m को हम लोग कॉमल ले लिए, तो एक m यहाँ पर बचा, that is m1, तो यह हो जाएगा, m1 plus, m2 minus, और इस साइड अपने पास क्या बच जाएगा, 1, क्योंकि हमने यह पूरा पार्ट को क्या ले लिया, कॉमल ले लिया, ठीक है, तो कॉमल ले लिया हमने यहाँ पर, यह हमारे पास value बची, हाप m1 v1 square, m1 divided by m1 plus m2 minus 1, यह बच गया, अब देखो, यहाँ पर क्या हो रहा है, आपने क्या करो, यहाँ पर LCM ले लो, इसको तो as it is रखो, हाप m1 v1 का whole square, यहाँ पर जाके, अब इसे अगर common ले ले लेते हो, m1 plus m2 as it is ले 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 हो, और यहाँ पर क्या है, m1 ऐसे ही है, इस side जाएगा, तो m1 minus m2, LCM ले लिया, तो यह यह get cancelled, ठीक है, यह बच आपने पास, तो हमारे पास equation क्या आ जा रही है, half m1 v1 whole square, that is, यहाँ पर, अब यह हो रहा है, minus, minus, minus m2 and m1 plus m2, तो यहाँ पर देख रहे हैं, यह minus value इसके आगे लग जा रही है, तो इसका मतलब क्या हो जा रहा है, जो kinetic energy final है, the kinetic energy final, it is lesser than the kinetic energy initial, जब minus में आ जा रहा है, तो मतलब क्या हो रहा है, completely inelastic collision में हो रहा है, कि kinetic energy का loss हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर minus आया, तो that means यह पूरा equation अपना क्या हो जाएगा, minus में हो जाएगा कि half, half, minus of half m1 v1 square, ठीक है, in bracket m divided by m1 plus m2, तो इसका मतलब क्या है, minus में आना, minus का मतलब क्या है कि kinetic energy क्या हो रहा है, है, final kinetic energy less than initial kinetic energy, अब देखो, initial, before collision के बाद, after collision, kinetic energy या तो equal होना चाहिए, या तो बढ़ जा रहा है, ठीक है, तो basically, यहाँ पर kinetic energy loss हो रही है, completely inelastic collision में क्या होता है, कि जब दोनों object, before collision, they are apart, जैसे ही collision होता है, they stick together and they move, तो मतलब यहाँ पर देखो, negative of half mb square, I mean, minus में आ रहा है value, तो that means, kinetic energy final less than the kinetic energy initial, यह रहा one dimensional completely inelastic collision, तो इससे हम यह प्रूफ कर सकते हैं कि completely inelastic collision में kinetic energy का loss होता है, तो आज का session बस इतना ही तक था, आगे आने वाले session में हम one dimensional elastic collisions पढ़ेंगे, inelastic collision पढ़ेंगे, उसके अच्छे से derivation करेंगे, और कुछ questions भी solve करेंगे, जो की important questions होंगे, जो PYQs होंगे, यह सारे questions हम अच्छे से solve करेंगे, तो इसी के साथ session को मैं end करती हूँ, and I would like to request each and everyone की session के साथ जुड़े रहो, यहाँ पे बहुत सारे concept आपको पढ़ने मिलेंगे, कुछ questions solve करेंगे होगा, और आप ही की pace में पढ़ाया जाएगा, तो session को like, share and subscribe कर देना, अगर आपको कोई doubt होता है, कि आपको नहीं समझा है, concept कुछ नहीं समझा है, या फिर आपको किसी और session चाहिए, किसी और topic पे session चाहिए, तो उसको आप comment box में comment कर देना, we will try to make, I mean upload the video on that, you know, topics as well, और आपके queries का भी हम क्या करेंगे, we will try to give the answer in the chat box as well, okay, so आज के साथ, आज का session यहीं पे end करते हैं, so everybody's, मिलते हैं next session में, bye bye everyone, take care, so and like and share, subscribe जरूर कर देना, bye,